जय हिंद। Bihar STET ने न केवल तीन विषयों का जारी किया रिजल्ट, बल्कि पूरे रिजल्ट्स को रिवाइज्ड कर दिया। यानी अब फिर से पूरे विषयों का रिजल्ट पब्लिश किया गया और मेरिट लिस्ट के आधार पर अगर आप क्वालिफाइड थे और आपका मेरिट लिस्ट में नाम नहीं है, इसका मतलब आपकी नौकरी नहीं। तो ये सरकार ने एक ऐसी चाल चल दी है जिसमें सभी लोग बिल्कुल जो है अवसाद में चले गए। लेकिन क्या किया जा सकता है, सरकार की नीति, मैं बार बार कहता हूँ कि उनके कथनी और करने में बहुत बड़ा अंतर है। तो अभी तक आपने रिजल्ट्स नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिए, जिन विषयों के भी सभी विषयों वाले देखिए, कोई भी विषय को न केवल तीन सब सभी, क्योंकि ये रिवाइज्ड रिजल्ट्स दे दिया गया है मेरिट लिस्ट के आधार पर। आप क्वालिफाइड हैं, लेकिन अगर आप मेरिट लिस्ट में नहीं हैं तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा, यानी आप नौकरी से वंचित रह जाएंगे। ये दुख भरी बात है, लेकिन मैं क्या कर सकता हूँ। यहाँ तक कि सबसे ज़्यादा जो भीड़ दिखाई जा रही थी वो एसएसटी और कंप्यूटर साइंस में, उसमें तो 100 प्लस लाने वाले बहुत अभ्यर्थियों का भी नहीं हो पाया है मेरिट लिस्ट में नाम शामिल। ये है हालात। तो आखिर ऐसे सरकार ने रिजल्ट क्यों दिया? और जो बार-बार संजय कुमार चौधरी जी शिक्षा मंत्री जी कह रहे थे कि जितने सीट उतने रिजल्ट्स, तो उनके वादे का क्या हुआ, उनके कहने का क्या हुआ? क्यों एक बार आशा देकर सबके दिलों को तोड़ दिए? तो ये जारी हुआ, देख सकते हैं आप, ये जो है आपका पेपर वन में सोशल साइंस में 107 नंबर मार्क्स किए थे, क्वालिफाइड तो है, देख सकते हैं यहाँ पे 107 नंबर ऑफ 10 करके ये क्वालिफाइड है, यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। और लेकिन not in merit list, जी ये मेरिट लिस्ट में नहीं है, यानी 107 नंबर लेकर भी सब्जेक्ट सो सॉरी एक सौ चार दशमलव सॉरी सॉरी ये एक सौ चार दशमलव तीन दो जीरो एक नंबर लेकर क्वालिफाइड हैं, लेकिन not in merit list, merit list में इनका नाम नहीं है। यहाँ तक देख सकते हैं इन्होंने ऑब्टेन्ड मार्क्स जो है वो प्राप्त किए हैं एक सौ चौदह दशमलव वन जीरो वन थ्री, और यहाँ पे क्वालिफाइड देख सकते हैं, क्वालिफाइड हैं लेकिन मेरिट लिस्ट में इनका नाम नहीं है। तो ये है हालात सोशल साइंस और आपके कंप्यूटर साइंस में। तो अब आप लोग अपना अपना मेरिट लिस्ट ज़रूर चेक करें और अपनी राय दें, क्या सरकार ने जो कहा आप उसके बारे में क्या राय देते हैं, और आप हमें यह भी जानकारी दें कि क्या है इस मेरिट लिस्ट बनाने का तथ्य। तो तमाम चीज़ों को मेरे सामने आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं, आप क्या चाहते हैं, किस प्रकार से ये रिजल्ट दी गई।